नमस्कार, आप सुन रहे हैं kahani gold. आइए दोस्तों सुनते हैं रजनी मोरवाल जी की लिखी कहानी, चौकन्नी स्त्रियाँ। दुर्वा थकान से पस्त थी, चाहती थी कुछ खा ले और सुबह तक ढह जाए। एक तो आठ दस घंटे का सफ़र और दूसरा लैंडिंग करने के बाद भी एक किलोमीटर चलकर कन्वेयर बेल्ट तक आना और भी थकाऊ बना देता है। सत्या उसे रिसीव करने अंदर ही आ गया था, सो दूर ही हाथ हिलाते दिख गया था। आपको कोई परेशानी तो नहीं होगी मेरे साथ सोने में? सामान का इंतज़ार करते हुए सत्या ने अचानक चुप्पी तोड़ी थी। हैं? अरे मेरा मतलब था मेरे फ्लैट में होने से। अब साथ रहोगी तो सोओगी भी तो। माना कि पलंग और कमरे दो हैं, किंतु कहा तो यही जाएगा। उसकी बात से दुर्वा के दिमाग में हथौड़े बजने लगे थे। उसे हाना के बीच झूलता देख सत्या ने ही चुप्पी तोड़ी थी। यहाँ पास ही पौंडीचेरी के कुछ भारतीय रहते हैं। उनके यहाँ कुछ सस्ते होटल्स और भोजनालय खोल रखे हैं, चलें? नहीं, मैं किसी से इनसिक्योर नहीं होती, खुद से तो बिल्कुल नहीं। मैं तुम्हारे साथ ही ठहरूंगी अगर तुम्हें ऐतराज़ ना हो तो। बिना उसकी प्रतिक्रिया के वह सामान का इंतज़ार करने लगी थी। एयरपोर्ट पर कन्वेयर बेल्ट नंबर एक पर खड़ी दुर्वा की उचटती निगाहें कभी बेल्ट पर से गुजरते सामान पर पड़ती थीं तो कभी लौटकर एयरपोर्ट का मुआयना करने लग जाती थीं। उलटते पुलटते घिसटते रगड़ते बड़े छोटे बैग्स और अटैचियाँ यूँ लुढ़क रहे थे। मानो उसके टूटे सपनों का एक सैलाब सा बहा आ रहा था। उसने घबराकर अपनी नज़र एक पल को वहाँ से दूसरी तरफ़ फेर ली थी। एयरपोर्ट पर पीछे की तरफ़ मोनालिसा की एक बड़ी सी पेंटिंग लगी दिख रही थी। वैसे यह मोनालिसा की एक प्रतिलिपि होगी, किंतु मुस्कान शत प्रतिशत वही जो किसी के भी कदम ठिठका दे। ये उसकी प्रतिलिपि है, क्योंकि चित्रकार लियोनार्दो द विंची की मूल कृति तो लूव्र म्यूज़ियम में लगी है। जानती हूँ और जिसे देखने की बेताबी मैं जब्त नहीं कर पा रही हूँ। मैं इसी कश्मकश में रहता हूँ हमेशा कि ये हंस रही है कि रो रही। सत्या फुसफुसाया था। शटअप सत्या, पिटवाओगे विदेश में। तुम्हारे लिए होगा विदेश, मैं तो एक पैर भारत में और दूसरा पैर यहाँ रखता हूँ। ओहो, चलो हटो, एनआरआई कहीं के। अच्छा सच बताना, अगर ये हंसना हुआ तो भाई इतनी रहस्यमयी मुस्कान क्यों भला? कोई खुलकर ना हंस ले, इससे बेहतर कि सदियों तक इनकी मुस्कान ही बूझते रहेंगे लोग। खुद तो निकली और पीढ़ियों को काम पे लगा गई। तुम ना ये अजीब सी गवारू भाषा मत बोला करो, कौन मानेगा कि तुम किसी कंपनी के सीईओ हो? वह तो मैं कर्मचारियों के लिए हूँ, तुम्हारे सामने तो वही हूँ बचपन वाला लड़ियल। हे हे हे। उफ, तुमसे बहस ना करने में ही समझदारी है। अब तो तुम्हारी अम्मा तक तुम्हें लड़ियन ना बुलाती होंगी। फिर भला मैंने कब बुलाया तुम्हें इस नाम से? पहली मर्तबा मिले हो।
ओहो, तो अब बुला लो। पहली दफ़ा क्यों? फ़ोन पर वीडियो कॉलिंग भी तो की थी ना, यहाँ आने से पहले। अब समझता हूँ कि तुम देख लेना चाहती थी कि बंदा है कौन। सत्या उसके मुंह के ठीक सामने आकर खड़ा हो गया था। अच्छा बाबा, चलो सामान बटोरो और चलो यहाँ से। बुआ ने न जाने कौन सी घड़ी में कह दिया था कि मेरी सहेली का बेटा वहाँ रहता है, उससे मिल लेना। यूरोप भी घुमा देगा और तुम अकेलेपन से भी बच जाओगी। क्या परेशानी है? ठीक ही तो किया उन्होंने। मैं छुट्टी लेकर तुम्हारे साथ घूमने के लिए तैयार हूँ। आज रात ही तुम्हें सैर करवाता हूँ। अब थोड़ी बहुत शरारतें तो बनती हैं ना। सत्या ने बनावटी गुस्से से कहा था। चलो भी लड़ियल कहीं के, दुर्वा ने ट्रोली पर सामान रखते हुए कहा था। वह सत्या को अपना पर्स संभालने की हिदायत देते हुए वॉशरूम चल दी थी। इन लड़कियों के साथ यही प्रॉब्लम है, इनके कंघी से लेकर जूतों तक सब संभालना पड़ता है। उस पर भी ये विमर्श कि हम आत्मनिर्भर हैं, मर्दों से कम नहीं। अपने लिए अपनी दुनिया खुद बन सकती है, अपने लिए अपनी दुनिया खुद बना सकती हैं, आदि आदि। तुम ये क्या बड़बड़ाते रहते हो? हाँ, हम सब कर सकती हैं, और वह भी अकेले अपने दम पर। जी फिलहाल तो लीजिए ये पर्स पकड़िए और गेट तक चलिए, टैक्सी आ गई होगी। यहाँ एक घंटा इंतज़ार करने के टैक्सी वाला वेटिंग चार्जेस अड़तीस यूरो ले लेता है। आ गया ना टिपिकल भारतीय मानसिकता पर। अरे यार, पैसे खर्च करने में नहीं बल्कि फिजूल खर्ची करने से गुरेज है मुझे। एयरपोर्ट से बाहर निकलते ही उसकी कपकपी छूट गई थी। सर्द भरी तेज हवाओं ने उसे झकझोर के रख दिया था। उसने बैग में से जैकेट निकालकर पहन ली। इनर ग्लव्स, वुलन कैप और बूट्स तो वह पहले से ही पहनकर चली थी। इतनी ठंड में जीते कैसे होंगे यहाँ के लोग? क्यों जी, हम क्या जिंदा नहीं? देख लो सांसें चल रही हैं, बल्कि आपको देखने के बाद तो दौड़ने लगी हैं। उसने दुर्वा का हाथ अपने हृदय से सटाते हुए कुछ इस अंदाज में बोला था कि दुर्वा की हंसी फूट पड़ी थी। देखो, हम आज ही एयरपोर्ट से घर जाते हुए एफिल टावर देख लेंगे। समय भी बचेगा और रोशनी में भव्य भी लगता है। दिन के उजाले में तो शहर से गुजरते हुए कभी भी देखा जा सकता है। दुर्वा ने नोटिस किया था कि सत्या बात करते करते तुरंत पॉइंट पर आ जाता है। मुद्दे की बात पर टिके रहने वाले पुरुष उसे सच्चे लगते हैं। उसे लगता है ऐसे पुरुष जिंदगी की राहों पर भटकते नहीं हैं। कठिन से कठिन परिस्थितियां भी उन्हें मुद्दे से गुमराह नहीं कर सकती। ऐसे पुरुष perfect husband kind of material होते हैं। रोहित की तरह के तो सिर्फ बॉयफ्रेंड तक ही सीमित रहनी चाहिए। गलती किसी की भी रही हो, अब हो गई सो हो गई। वह हिम्मत करके सब आधा अधूरा छोड़कर चली आई थी। वकील ने कहा था, कुछ समय दो अपने रिश्तों को, कानूनी दाव पेच की बजाय एक छोटा सा ब्रेकअप कर लो। चलो, बहुत ठंड है यहाँ, मुझे कल लूव्र म्यूजियम भी देखना है। दुर्वा जहाँ से निकली थी उन्हीं ख्यालों में जा जाकर अटकती जा रही थी।
एक दिन में? असंभव है एक दिन में मैडम। लोग महीनों यहाँ पड़े रहते हैं, तब भी इसका कोई ना कोई कोना अछूता छूट ही जाता है। अगर पाँच सौ सैंतीस पेंटिंग्स और एक सौ चौरासी कलाकृति में से हर एक को चार सेकंड भी देखेंगी, तब भी पूरा म्यूजियम देखने में तीन महीने का समय लगेगा। गारंटी लेता हूँ कि मोनालिसा की पेंटिंग के समक्ष ही तुम पूरा दिन ठगा जाओगी। ठगा तो मैं आई ही हूँ, अपने आप को जिंदगी के हाथों और कितना ठगाऊंगी। अब आई हूँ तो हर कोना छू तो लूँ, कम अज कम। हाँ छू लो। वह कुछ कुछ कम कम धीमा धीमा ही सही, किंतु यही बोला जरूर था। वह फ्रेश होकर आई, तब तक सत्या ने नूडल्स और टोमेटो सूप बना लिया था। वाइन के दो ग्लास उसने खाली रख छोड़े थे, अगर ऐतराज़ न हो तो। यहाँ सर्दी से यूं ही बचा जा सकता है। देख लो, हीटर तीनों ऑन है। भाई देख लो, अपनी अपनी श्रद्धा है, अपन तो एक आध लेंगे। उसने बिना किसी को संबोधित कहे कहा था। दुर्वा ने अपना ग्लास उसके आगे बढ़ा दिया था। मने प्यास तो है। आवे चुब्बे लड़ियल, चल सर्व कर। आ गई ना अपनी वाली पर, अब ना कहोगी मेरी भाषा को गवारू। वे दोनों एक साथ हंस पड़े थे। खाना सिर्फ पेट भरना था और पीना ठंड का बचाव। किंतु नशे के बहाने बहाने दुर्वा ने सत्या को सब बता दिया था। कई मर्तबा किसी एक बहाने के भरोसे हम कितना कुछ उलीच देते हैं। इल्ज़ाम दिलो दिमाग के नशे पर जाता है, जबकि ऐसी स्थिति में अमूमन जेहन जिंदगी के उन्हीं कोनों को अधिक झकझोरता है जिन्हें हम सबसे बचाए अपने साथ लिए चलते हैं, जिसे लोग अवचेतन मन कहते हैं। दुर्वा ने भी यही किया। बता दिया कि रोहित और उसके बीच सब ठीक नहीं है। वह इस सदी में भी स्त्रियों को दूसरे पायदान पर मानता है। उसका सोचना है कि बायोलॉजिकल सब स्त्रियां जन्मती ही इस तरह हैं। वह स्त्री को दैहिक रूप से पुरुष से कमज़ोर व उसके मस्तिष्क को तमाम इफ्स एंड बट्स के बीच दूसरे पायदान पर झूलता हुआ पाता है, जो पहले पायदान पर चढ़ने की हिम्मत ही नहीं कर पाता। उसका मानना है कि स्त्रियों को हमेशा से कमज़ोर एक कदम ठिठक कर सोचना चाहिए। एक हद में आज़ादी का पक्षधर है। तुम भी आधी आबादी की मानिंद सिमोन द बोवर के प्रशंसक हो, जिनका कहना था स्त्री पैदा नहीं होती, उसे बनाया जाता है। सिमोन का मानना था कि स्त्रियोचित गुण दरअसल समाज व परिवार द्वारा लड़की में भरे जाते हैं, क्योंकि वह भी वैसे ही जन्म लेती है जैसे कि पुरुष, और उसमें भी वे सभी क्षमताएं, इच्छाएं और गुण होते हैं जो कि किसी लड़के में। यही सच भी है। तो तुमने उसे सिर्फ इसी कारण से छोड़ दिया? ये सिर्फ नहीं है, बल्कि यही सबसे अहम कारण है। वैसे अभी छोड़ा नहीं है, हमने एक दूसरे को सिर्फ एक ब्रेक लिया है, एक स्पेस जो वकील के कहने पर है। यह इरादतन स्पेस है जो कि भर पाएगा या नहीं क्या मालूम। ये स्पेस दरअसल हमारे विचारों में होते हैं जो जिद और ईगो के चलते एक चौड़ी खाई में तब्दील हो जाते हैं। नहीं, ईगो और जिद के परे भी एक बात होती है जिसे वह समझ ही नहीं पाता है। वह है लिंग भेद से उठकर व्यक्तित्व का सम्मान, निजता और स्वतंत्रता की छूट।
यह स्वतंत्रता दैहिक ही हो ये ज़रूरी नहीं, बल्कि तार्किक सोच व विचारधाराओं के हिसाब से होनी चाहिए। दुर्वा उस रात बड़ी गहरी नींद सोई थी। उसके कन्फेशन पर दोबारा उन दोनों में से किसी ने चर्चा नहीं की थी, किंतु सत्या सब सुन चुका था जो वाइन के बहाने दुर्वा कह गई थी निढाल होने से पूर्व। Okay let's take a break. Okay let's take a break Durva. Space will give us time to rethink to understand the situation. Maybe we will bond again to never part our ways. Maybe may not be. Durva सोचने समझने की स्थिति में नहीं थी। और मैं कहीं और शिफ्ट हो जाता हूँ, तुम रहो इसी फ्लैट में। मानो एहसान कर रहा हो उस पर। नहीं, I have a better plan for me. कम से कम उत्तर देने वाली दुर्वा में जाने कौन सी शक्ति आ गई थी उस वक्त कि रोहित बेहक बका गया था। Okay okay, come out. मैं एक बार पेरिस जाना चाहती हूँ तो सोच रही हूँ ब्रेकअप के बहाने यही स्पेस लिया जाए। रोहित ने बहुत इसरार किया था उससे टिकट व होटल आदि के इंतजाम के लिए, पर दुर्वा का अपना अकाउंट था। जॉब छोड़ने के बाद उसका रुपया ज्यों का त्यों जमा था। कहाँ खो गई आप? उसे अपने में गुम देखकर चिंतित स्वर में सत्या ने पुनः पूछा था। तुम्हें जेट लेग हो रहा होगा, कल चलें ऐसा है तो। किंतु रोशनी में भव्य लगता है एफिल टावर। रात के समय जब पूरी बीस हजार लाइटें जगमगाने लगती हैं तब तो इसकी शोभा देखते ही बनती है। उसका तुम कहना भाया था दुर्वा को। जैसा तुम ठीक समझो, वैसे भी मुझे नींद से और नींद को मुझसे शिकायत है। मिन्नतें कर कर के हम दोनों हार जाते हैं, किंतु न वह आती है न मैं बाज आती हूँ। वह बेवजह हंसी थी। उसे हंसते हुए देखकर वह कोश असमंजस में था। दुर्वा ने उसकी बेचैनी भाप ली थी, सो अपनी बात पर पुनः सहमति जताते हुए उसने कहा था, नहीं, रोशनी के शहर को रोशनी में ही देखना चाहिए, हम अभी ही देखेंगे। तुम पर वह हंसी फब रही थी, हंसा करो, लेकिन आईब्रो को नज़दीक लाकर ये भ्रिकुटियां इकट्ठी ना हो तो बढ़िया लुक रहे। वैसे भी तनाव रहित चेहरे ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। इतना व्याख्या एक हंसी के लिए, इससे अच्छा तो होता कि तुम पूछ लेते कि माजरा क्या है। वह फिर हंसी थी, किंतु इस बार सत्या ने और अधिक गौर से देखा था उसे। कुछ तो गड़बड़ है, कसम एफिल टावर की, वह मन ही मन बुदबुदाया था, किंतु जाहिराना तौर पर उसने कहा था, पिछले सवा सौ वर्षों में पेरिस और एफिल टावर एक दूसरे के पर्याय बन चुके हैं। पेरिस को सिटी ऑफ लाइट्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि सन 1820 में यह यूरोप का पहला शहर था जहां सड़कों पर शाम के धुंधलके से पूर्व ही गैस के लैंप जलाए गए थे। आज भी रात पर पेरिस की सड़कें महलों, चौराहों, दुकानों, नाइट क्लब्स और बार इत्यादि रंग बिरंगी रोशनियों से जगमगाते रहते हैं। Yes, that's why it's called city of lights. नहीं, ऐसा नहीं है।
इस सिटी ऑफ लाइट्स में कुछ अंधेरे कोने भी हैं। मसलन, वह देखो उस जोड़े को जो सड़क के किनारे कंबल ओढ़े बैठा है। दुर्वा ने उनकी ओर देखकर हाथ हिला दिया था। बदले में उन्होंने भी उसे वेव किया था। कौन है ये लोग इस शानदार चमकते हुए शहर के बीचों बीच यूं सड़क पर? यह तो हमारे देश में ही होता है। ऐसा नहीं है, भिखारी यहाँ भी हैं। दरअसल दुनिया के खूबसूरत देश भी झुग्गियों की भरमार से परे नहीं हैं। हाँ, ये सच है कि पेरिस में भी स्लम्स हैं। इस बस्ती को नाम दिया गया है रोमा जिप्सी गांव। दरअसल रोम और बुल्गारिया से आए शरणार्थियों ने पेरिस के आउटर में रेलवे लाइन के पास अपने लिए गांव बसा लिया है। इस बस्ती में सोलह हजार से ज़्यादा लोग रहते हैं जो आम इंसान की बुनियादी सुविधाओं से कोसों दूर हैं। इस बस्ती को लापटी सेंटर हट्स के नाम से जाना जाता है। मैंने सुना था पेरिस में सिर्फ कांच की ही सड़कें हैं। अरे ऐसा नहीं है, सड़कें तो यहाँ भी हर देश की तरह ही हैं, किंतु साफ सुथरी हैं बस। नाम सुनकर तो लगता है जैसे किसी विला का नाम हो। अगर ला पटीट हट्स रख देने से झुग्गियां महलों का सुख देती हों तो हम भी अपने यहाँ ऐसे ही नाम ईजाद कर लेते। सत्या ने ही बताया था कि यहाँ रहने वाले लोग रोमा कम्युनिटी के हैं। घुमक्कड़ होने की वजह से इन्हें जिप्सी भी कहा जाता है। ये पूरे यूरोप में फैले हैं और इतने दिनों बाद आज भी अपमान और भेदभाव के शिकार हो रहे हैं। फ्रांस की कैपिटल पेरिस में भी इनका यही हाल है। यहाँ रहने वाले ये लोग कारों की साफ सफाई करने से लेकर मजदूरी और छोटे मोटे धंधे करके अपना गुजर बसर करते हैं। ये जिस इलाके में रहते हैं वहाँ चारों ओर गंदगी का अंबार है। इनके लिए लाइट और पानी की व्यवस्था भी नहीं है। हालांकि कुछ एनजीओ इसके लिए आवाज़ उठा रही हैं। आवाज़ें तो हर देश में ऐसी जब तब उठती ही रहती हैं, मगर सुनता कौन है? न सरकारों तक इनकी आवाज़ें पहुंचती होंगी न भगवान तक। दुर्वा भावुक हुई थी। ऊपर पहुंचकर पेरिस की जगमगाहट अब उसे मुंह चिढ़ाती नजर आ रही थी। अगले कई सप्ताह वे सीन नदी के प्रसिद्ध cruise, Arc of Triumph, Concorde Square, de la Concorde सैर करते रहे और सोने से दमकते गेट वाला भव्य महल वर्साय को देखने के बाद तो दुर्वा की आंखें चकाचौंध थीं। अगले दिन फैशन स्ट्रीट के बाहर थककर बेहाल दुर्वा ने सत्या का हाथ थाम लिया था। अब और नहीं, प्लीज आओ यहाँ बैठते हैं कुछ देर। और सत्या ने उसे सहारा देकर सड़क के किनारे लगी एक बेंच पर बिठा लिया था। वह भी यूं ही थक जाती थी, पर फैशन स्ट्रीट आना नहीं छूटता था उसका। वह कौन? वह जो कभी मेरी सब कुछ थी। ये अलग बात है कि हमने शादी नहीं की थी, पर लिव इन में तो थे। साला यही एक खराबी है लिव इन रिलेशन में, जब मन भर जाए छोड़कर चल दो। कुछ तो बात हुई होगी। जब जिस रिश्ते को खत्म होना होता है तो वह टूटता ही है। उसके लिए किसी वजह या मकसद की ज़रूरत नहीं होती। हाँ, यही सच है। बड़ी देर तक चुपचाप बैठी दुर्वा ने अपने करीब किसी साये को बैठे पाया था। उससे नजरें मिलते ही वह महिला मुस्कुरा दी थी। गहरे मेकअप और उम्र से अधिक लटकी झुर्रियों को छिपाती हुई उस महिला को देखकर उसे सत्या की वार्निंग स्मरण हो आई थी। यहाँ अफ्रीकी मूल की महिलाएं और पुरुषों से अपना कीमती सामान और पर्स बचाना। सत्या ने उसकी हथेली हौले से दबाए हुए उठकर चलने का इशारा किया था।
उनके खड़े होते ही वह महिला जोर जोर से अपनी भाषा में चिल्लाने लगी थी। कांपती हुई दुर्वा ने कसकर सत्या को जकड़ लिया था। वह महिला उनके चारों ओर घेरा बनाकर गोल गोल घूमकर चीख रही थी। चलती जाओ बिना उसकी तरफ देखे, बस आगे बढ़ती जाओ। पर उसे परेशानी क्या थी? एक हो तो बताऊं। भूख, गरीबी, रेसिज्म या उसका पागलपन, कुछ भी हो सकता है। ये हर देश की अहम समस्या है। घर पहुंचने तक भी दुर्वा डर से तो कुछ ठंड से कांपती रही थी। हीटर चलाकर सत्या ने उसे पलंग पर कंबल में दुबका दिया था। तुम आराम करो मेरी नन्ही चिड़िया, मैं कुछ खाने का प्रबंध करता हूँ। सत्या चावल और दाल बनाकर लाया, तब तक दुर्वा सो चुकी थी। सत्या ने उसके मुंह पर बिखरी लटों को धीरे से संवार दिया था। कमजोर पड़ गई थी दुर्वा उस वक्त और फफक फफक कर रो उठी थी। उसे अपने सीने से लगाए सत्या यूं ही सो गया था। उस रात बरसात हुई थी। सुबह देर तक सोने के बाद रात की नमी से पिघला आसमान कई दिनों के बाद कुछ कुछ दिखाई दिया था। शायद आज सूरज निकल जाए। हाँ, सूरज को निकलना ही होगा। अंधेरे की स्याही जो फैली है यहाँ धरा पर उसे समेटने के लिए कुछ उजास अब बिखेरना ही चाहिए। सत्या ने दुर्वा को गले लगाते हुए कहा था। मुझे जाना होगा अब सत्या। क्या ज़रूरी है? रुक नहीं सकती? अभी नहीं, शायद फिर आ जाऊं, कभी न लौटने के लिए, किंतु कुछ ज़रूरी हिसाब चुकता करने हैं इन सबसे पूर्व कि मैं पुनः जीना सीख जाऊं। तुम्हारी बुआ नाराज़ होंगी। उन्होंने अपने भतीजे से सिर्फ मदद की उम्मीद थमाई थी और मैं ग्लानि होने लगी है मुझे। पागल न बनो दुर्वा, जीवन हर किसी को अपने हिसाब से जीना चाहिए। जीवन के हर फैसले का निर्णय खुद लेना सीखो। गलतियों से सबक और अनुभव जो भी मिले, कम अज कम उनकी जिम्मेदार भी खुद ही बनो। सत्या ने सिसकती दुर्वा को ढाढ़स बंधाया था। सत्या से बिछुड़ते हुए उसने किसी वादे का भरोसा नहीं जतलाया था, लेकिन उसे अब अपनी खुशियों के लिए स्वयं निर्णय लेना है, ये उसे सत्या ने ही सिखाया था। हाँ, प्लेन के टेक ऑफ के वक्त जी भर आया था उसका। एक हुक सी उठी थी। उसने खिड़की से बाहर पलकें घुमा ली थी। उसकी बगल में बैठी महिला ने धीरे से पूछा था, सब ठीक है? जी जी हाँ। दुर्वा सोना चाहती थी एक गहरी नींद की, कि अब की बार फिर जागे तो कोई कुहासा न दिखे उसके जीवन पर। बस हरे भरे मैदान हो हर तरफ जिन पर वह दौड़ती चली जाए, दूर दूर बहुत दूर तलक। वहीं उस छोर पर उसे सत्या का चेहरा मुस्कुराता दिखा था। उसने और जोर से आंखें मीच ली थी। वह अब की बार इस ख्वाब को जी लेना चाहती थी। बेटा जी, आप मेरी मदद करो नी। तीसरी सीट पर बैठी महिला ने दूसरी सीट वाली महिला से कुछ कहा था शायद, तभी उसने एयर होस्टेस को बुलाकर कहा था, इनके कान में दर्द है, कुछ रुई और गर्म चाय ले आइए प्लीज़। दुर्वा ने अपने पर्स में से टॉफ़ी निकालकर उनकी ओर बढ़ाई थी। इसे मुंह में रखकर धीरे धीरे चूसिए जब तक वह चाय ले आएंगी। Thank you बेटा। यूं तो मारे बेटे ने दियो नी, मने संगली जीड़ा पड़ भी एयर होस्टेज बैग ने उपराने मेल दीनी जोको। अब की आवे नी बे तो मैं कडास्यू बीने केर।
जी कोई बात नहीं आंटी जी, आप आराम से बैठिए, आपका सामान भी ऊपर से हम निकलवा लेंगे, सीट नंबर दो ने कहा था। पहली बार मैं यहाँ एकली सफ़र कर रही हूँ। जिसे थोड़ी घबरागी, इधर आयोड़ी थी बेटा के कन्ने, एर मारी सास गुजर गई। मारे बेटा कने छुट्टी कोनी, ई वास्ते मने ई आनो पड़ियो। वे परेशानी, घबराहट और दुख सबसे एक साथ जूझती दिखी। दुर्वा की तरफ देखकर वे झेपती सी मुस्कुरा दी। आप चिंता न करें, हम सब साथ ही तो हैं। दुर्वा ने उनके घुटनों पर अपनी हथेली में थामा हुआ संबल टिका दिया था। हाँ लीजिए आप कुछ बिस्किट, केला या डेट्स खा लीजिए, थोड़ा अच्छा फील करेंगी। दूसरी सीट वाली स्त्री ने अपने पर्स में से दो केले और लंच बॉक्सेस निकालते हुए उन्हें आग्रह किया था। दुर्वा ने देखा कि उसके छोटे से पर्स में दो छोटे छोटे डिब्बे और भी थे। बेहद करीने से उसने अपने पर्स में कई सारे पाउच और नाश्ता समा रखा था। मने नहीं चाहिए बेटा, तू केरी है तो ला, मेलू पाछी खा ले। उन्होंने एक पेपर बोट पोमेग्रेनेट जूस अपने हाथों में थाम लिया। कुछ देर तक उन्होंने एयर होस्टेस का इंतजार किया। टेक ऑफ के बाद वे उसे धीरे धीरे सिप करने लगी थीं। उन्हें सीट बेल्ट बांधने में खासी मशक्कत करते देखी दुर्वा समझ गई थी कि वे प्लेन में यात्राओं के अभ्यस्त नहीं हैं। नज़र मिलते ही वे मुस्कुरा देती थी। आप भी एकला ही जा रहे हो? जी। दुर्वा के इस छोटे से उत्तर ने उन्हें निराश किया था। मारी माँ सिधारगी, बेटा ने छुट्टी कोड़ी मिली तो मने अकली जाना पड़्यो। ऐसा कहकर वे रोने लगी थी। धीरज रखें, हम साथ हैं, आप चिंता न करें। माँ की उम्र कितनी रही होगी? दुर्वा ने सांत्वना देने की गरज से उनसे बात जारी रखी थी। मैं ही सतहत्तर की होड़ लागेगी, माँ निन्यानवे की हो जाती ही महीना। बीमार तो कोड़ी थी यार, तो हालती डोलती ही पड़, उम्र भी होगी ही भी की। वे देर तक सुबकती रही थी। आप कहाँ जा रही हैं? दुर्वा ने अपने पास बैठी स्त्री से पूछा था। जी मैं कंपनी के काम से इंडिया जा रही हूँ, गूगल में काम करती हूँ, यहाँ अकेली रहती हूँ, बाकी परिवार इंडिया में ही है। उसने दुर्वा के एक प्रश्न पर ही सब कुछ बता दिया था। हम्म, मैं सिर्फ ब्रेक पर आई थी यहाँ। जी। उसके जी के साथ लगे प्रश्नवाचक को दुर्वा ने भाप लिया था। दरअसल सत्रह साल पुरानी शादी को टूटने से बचाने का एक मौका और दिया है वकील ने, और सलाह दी थी कि हम कुछ दिनों का ब्रेक ले लें। मुझे पेरिस देखना था, सो यहाँ चली आई। वाह, साउंड इंटरेस्टिंग। I mean ये ब्रेक तो वाकई मज़ेदार रहा होगा। यानी कि आप यहाँ और वे। उनका नाम रोहित है। वे एक अतिव्यस्त व्यक्ति हैं, उनके जीवन में ब्रेक जैसा कुछ नहीं। सो यूँ समझिए कि ये ब्रेक एक तरफा रहा। अब ये जो पीरियड था वह हम दोनों के लिए मनन करने के लिए ही तो था कि रिश्ते में कहाँ चूक हुई, किंतु उनके हिसाब से इस रिश्ते में उनकी तरफ से कोई चूक नहीं, बस मैं ही ज़्यादा डिमांडिंग हूँ।
आप कुछ काम करती हैं या हाउस? जी, मैं हाउस वाइफ ही कहलाना पसंद करूंगी। ये जो नया टर्म हाउस मेकर का ईजाद किया है ना, सोसाइटी में दरअसल स्त्रियों को लॉलीपॉप थमाने से अधिक और कुछ नहीं है। दुर्वा कुछ उत्तेजित हो उठी थी। आप शायद कुछ काम करती होती तो उनकी मजबूरी समझ पाती। करती थी तब हालात और विकट थे। हम दोनों के बीच बोलचाल तक का समय नहीं था। सच कह रही हैं, मेरा नाम विनीता है। उसने अपना हाथ दुर्वा की ओर बढ़ाते हुए कहा था। दुर्वा ने उसका हाथ थामते हुए कहा था, और मैं दुर्वा। मारो नाम बिमला है। वे जागकर उनकी बातों में शामिल हो चुकी थीं। अब वहां सीट नंबर नहीं बल्कि तीन स्त्रियां बैठी थीं, जिनके नाम खिड़की से बाएं की ओर क्रमशः दुर्वा, विनीता और विमला थे। वे तीनों एक सूत्र में बंधने लगी थीं। वहां न सीट नंबर थे, न नाम, न उम्र, बस अगर कुछ था तो एक महीन धागा, जिनकी बिनाई में तीनों स्त्रियां अलग अलग बिंधी थीं अब तक, पर अब सुलझने को आतुर थीं। मारी माँ मने कदेवे पढ़वा कोनी भेजी। मैं मारा भाईरी पोथिया बाच बाचर थोड़ो घड़ी लिखवा पढ़वा सीख गई। थे कितना पढ़िया हो जी? बिमला ने विनीता और दुर्वा की तरफ एक साझा प्रश्न उछाला था। मैं एमबीए करके एक फर्म में काम करती हूँ और मैं ब्रेक ब्रेक के खेल में उलझी हूँ। दुर्वा की हंसी में कई सारे उत्तर थे जो विनीता ने भाप लिए थे, किंतु बिमला का मुंह अनभिज्ञता से खुला रह गया था। ये अपने पति से अलग होना चाहती थी, किंतु वकील ने इन्हें कुछ महीनों के ब्रेकअप की सलाह दी है ताकि ये दोनों आपसी समझदारी से सोच समझकर फैसला लें। तो थे का ही निर्णय लियो? अभी तो मैं पेरिस घूम कर आई हूँ, कुछ सोचा नहीं। वैसे भी मेरे अकेले सोचने से क्या होगा, फैसला तो रोहित और मुझे मिलकर लेना है। वह अपने बिजनेस में व्यस्त है, उसे तो शायद याद भी नहीं होगा कि हम किसी नोटिस के तहत ब्रेकअप पर हैं, क्योंकि उसके साथ होने या न होने से उसे खासा फर्क पड़ा ही नहीं। हम अमूमन इतने ही अंतराल के बाद मिलते रहे हैं, सो हमारी ज़िंदगी कई छोटे छोटे ब्रेक्स का जोड़ है। यो तो घड़ी परेशानी री बात है। मैं तो कदी यहाँ सोची ही कोड़ी। मारा वे घड़ा दिवस रे वास्ते परदेश में रहता, पर यो ब्रेक मुओ कदई हमारे दिमाग में कोड़ी आयो। बिमला अजीब असमंजस में थी। आप कितने बरस के हो अभी? विनीता ने बिमला से पूछा। सतहत्तर। थे समझो कि नहीं, सत्तर और सात, सेवेंटी सेवन। दुर्वा ने विनीता की ओर देखे बिना कहा था। मारा गोडा काम का नहीं रहा, एकली जावा रे कारण ही बड़ो विकट है। मारी माँ गुजर गई वठे गांव माँ, और बेटा ने छुट्टी को नहीं मिली। यूं तो मारी एक बड़ेरी भीड़ है निम्मो, बी के दो बहुआ हैं, छुटकी शांति और बड़ेरी कामनी, एक छुटकी भेड़ भी है जानकी। बे तो दूर रेवे जाकी बहुआ तो शहरी छोरी छापरी है। नौकरी करेड़ी छोरिया आजकल गाँव आनो परसन कोड़ी करे, पर निम्मो और उरड़ी बहुआ मारे पास पहुंच गई।
अब आज सुबह पहली हमें पहुंच जाओ री, थे हमारी मदद कर दीजो सामान रे वास्ते। आप चिंता मत करें, हम साथ हैं। हम बेल्ट से आपका सामान लेने से लेकर आपको टैक्सी दिलवाने तक आपके साथ रहेंगे। विनीता की बात से उन्हें थोड़ा ढाढ़स बंधा था, किंतु उनकी आंखों की नमी फिर भी बनी हुई थी। बिमला ने विनीता से पूछा, आपरी उम्र कितनी वेगी बेटा? जी मैं पैंतीस की हूँ। ओ मारा राम जी, थे तो पंद्रह सोलह से ज़्यादा की ना लाग रहे हो, अस्यो काई करो हो थे? जी मैं कीटो डाइट पर हूँ। बिमला इस बार कीटो डाइट नहीं समझी थी और दुर्वा और विनीता दोनों ने ही कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं समझी थी। शायद वे बूझ गई थी कि इस विषय में न बताने से बिमला को कोई खास फर्क पड़ने वाला भी नहीं है। शादी वेई गई आपरी बेटा? जी सात बरस हुए और बच्चे हमने किए नहीं। इस बार बिमला के साथ दुर्वा भी प्रश्नवाचक दृष्टि से विनीता की ओर ताक रही थी। एकली जाओ जाओ हो, थाड़े डर कोड़ी लागे। डर कैसा, मैं ब्लैक बेल्ट हूँ, फास्ट ड्राइविंग कर लेती हूँ और पर्स में सिर्फ नाश्ता ही नहीं, ये देखिए क्या क्या है। उसने पर्स में से ब्लेड, चाकू, मिर्ची पाउडर, चिली स्प्रे आदि निकालकर बिमला के समक्ष रख दिया। थे घड़ी समझदार हो, पर बे लोग जो एसिड फेंक कर भाग जावें, बी लोगों के बारे में काई सोच्यो थे, और जो बलात्कार री घटना हर रोज होवे है, बीने या वस्तुएं रोक सके की? लाख पते की बात कही थी बिमला ने। एक गहरी चुप्पी में विनीता और दुर्वा दोनों मिलकर उसका उत्तर ढूंढ रहे थे, किंतु उनकी चुप्पियां सन्नाटे से टकराकर अनुत्तरित ही लौट आई थीं। उन लोगों की मानसिक विकृति का क्या करें। बेटियों को संस्कार बहुत सिखा लिए, अब बेटों को संस्कार सिखाने की आवश्यकता है। इस ओर भी हम स्त्रियों को ही सोचना होगा, लेकिन प्रोटेक्शन तो ज़रूरी है, जितना हो सके सजग तो रहना ही चाहिए। बाल बच्चा के बारे में भी सोचो तो सही। बिमला ने अपना दूसरा उत्तर विनीता से कुछ यूं पूछा था, मानो पूर्व में पूछे गए उत्तर का अनुत्तरित लौटने का संज्ञान उसे पहले से ही था। दरअसल सास ससुर दूर रहते हैं, मेरा टूरिंग जॉब है, पति जिम इंस्ट्रक्टर है, उनके बिजनेस जमाने तक मैं जॉब नहीं छोड़ सकती। वैसे भी मैं ही नौकरी क्यों छोड़ूं, एक लाख रुपए महीना कमाती हूँ, ऊपर से ऑन ड्यूटी जो जाती हूँ, सो टीए व डीए की अलग इनकम आ रही है। बस इसलिए सास ससुर को याद नहीं आता है अपने पोता पोती के बारे में, और हम दोनों के पास समय नहीं। विनीता ने दुर्वा की तरफ कुछ डेट्स बढ़ा दिए थे। उनमें से कुछ डेट्स दुर्वा ने बिना औपचारिकता के उठा लिए थे और साथ ही वह समझ गई थी कि मुशायरे की मानिंद अब क्षमा उसके समक्ष है, यानी कि अब उसे अपने बारे में बताना है। मैं पेरिस में सत्या से मिली, यूं भी कह सकते हैं कि उसके साथ रही और दुनिया को नए सिरे से जिया मैंने। वह मुझसे तीन बरस छोटा है और मैं अड़तालीस की, पर इस बात से शायद हम दोनों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सच कहूँ, उस रात जब वाइन के नशे में मैं उसकी बाहों में थी, तब मैं दरअसल नशे में थी ही नहीं। सारी रात नशे के बहाने मैंने उसे अपनी ज़िंदगी से जुड़े सारे राज खोल दिए थे। मैं विदाउट गिल्ट कह सकती हूँ, वह ज़िंदगी की सबसे हसीन रात थी। तो क्या काई थे? विनीता और विमला एक साथ बोल उठी थी। जी वही जो आप सोच रही हैं, हुआ था वह सब। उस रात मैंने खुद को महसूसा था और मुझे कोई अफसोस नहीं। या तो ये कई नई बात कोड़ी, पहल का जमाना में बहुरा रे टाबर कोड़ होता तो सासुआ जानबूझकर बीने ससुर नंदोई और देवर जेठ रे सागे छोड़ और खेत में चली जावती, बहू ने घरा छोड़ जावती मर्दारी रोटी बनावण वास्ते, या घर री बाता घर में ही रह जावती। जमानो बदल गयो पर औरतारी किस्मत कोड़ी बदली। ऐसा नहीं है विमला, मुझे किसी ने कंपेल नहीं किया था सत्या के साथ सोने के लिए। वह मेरी मर्जी थी जो बिना किसी दया या खैरात की भावना के थी। हम दोनों ने ही कुछ पाया तो कुछ खोया है, फिर इसमें नो प्रॉफिट नो गेन का सौदा रहा। दुर्वा अपने आप को अभिव्यक्त करने में ईमानदार थी। वे तीनों रात के खाने के तक अपने आप में खोई रही थीं। बेनीथा ने विमला को खाने के डिब्बे खोलने से लेकर कंबल उड़ाने तक का सारा काम चुपचाप किया था। दुर्वा खिड़की के बाहर न जाने क्या देख रही थी, जबकि वहां अंधेरे के सिवाय कुछ नहीं था, किंतु कुछ तो था जिसे वह खोज रही थी। एक मर्तबा उसने आंखें बंद की तो रोहित का चेहरा सामने आया था। उसने आंखें खोल ली थी। जब वह वाकई सोना चाहती थी तो सत्या की उटपटांग बातें और मासूम हरकतों को याद कर करके देर तक मुस्कुराती रही थी। व्यस्त तो वह भी रहता है और शायद रोहित से कुछ अधिक ही, फिर भी वह इतने दिनों तक उसे कंपनी देता रहा बिना एहसान जताए। उसने भी तो अपना काम मैनेज किया ही होगा। जब जब वह दुर्वा से परे जाकर फ़ोन करता था, वह जानती थी कि वह ऑफिस में इंस्ट्रक्शन देता था। फिर दुर्वा से सॉरी बोलकर कोई और बात बोलकर उसे हंसा देता था। क्यों था, क्या था, इन्हीं ख्यालों में समाई दुर्वा गहरी नींद में समा चुकी थी। झपकी लेकर उठी तो बिमला और बेनीथा घरेलू बातों से लेकर राजनीति तक डिस्कस कर रही थीं। आप किसको वोट देने के काबिल समझती हैं? बेनीथा ने विमला को पूछा था। मैं लोगा तो व्यवसायी लोग हैं, माने तो आपस में एक दूजिया की मदद और नाम के सहारे कमाणो और खाणो है। सरकार किया ही। हम्म, बात तो सही कह रही हैं आप। मुझे और मेरे होने वाले बच्चों को सरकारी नौकरी की तलाश रहेगी, सो हम अलग तरह से सोचेंगे। मेरे पति को भी नौकरी नहीं मिली तो जिम खोलकर जद्दोजहद कर रहे हैं, बेनीथा ने गंभीरता से कहा था। और मैं अभी कुछ भी सोचने की स्थिति में नहीं हूँ, किंतु मतदान अवश्य करूंगी। दुर्वा के वाक्य में उसके जीवन की उथल पुथल भरी असमंजसी झलकी थी। जो भी करो सोच समझ र करो, मारा तो यही केड़ो है। पहला जमाना में भी मर्दारी बाता औरता सुनती, पढ़ करती बे अपनी मर्जी री ही। मारा वे सिधार गया तो मारा सासरा वाला मने घड़ी कूटी मारी की मैं मारा पति री जायदाद और दुकान बे लोगों ने दे दूं, पर महे भी गाड़ी होगी। अंगूठो लगायो ही कोड़ी, धमकी दे दी कि पुलिस में चली जाऊं री। जद बार बे लोगा माने एकली छोड़ी, पछे महे मारा बच्चा पाला बड़ी मेहनत की।
बिमला सुबकने लगी थी, पर उसकी आंखों का चौकन्नापन विनीता और दुर्वा की आंखों में भी समा गया था। मैंने भी बच्चे डिले करने का फैसला डट कर लिया था। इनका जिम जमे न जमे, मैं नौकरी और बच्चे अकेली नहीं संभाल सकती। हुआ तो एक बच्चा या बच्ची कर लेंगे, देर हो जाए तो आईवीएफ जिंदाबाद। दुर्वा की बात पे ताली मारती हुई तीनों स्त्रियां जोर से ठहाका मारकर हंस पड़ी थीं। इस बार एक चौकन्नापन उनके साथ साथ सारे वातावरण में बिखर गया था। सब सो रहे हैं, विनीता ने कहा था। मगर हम तो जागे हुए हैं, दुर्वा ने हंसते हंसते बिमला के घुटनों पर हाथ रखा था। ओह सॉरी, आपको दर्द रहता है ना? दर्द रेवे भी है और कदे कदे बुढ़ापा में थोड़ो गड़िकाई केवे भी ने सीख भी करूँ हूँ। Seek? Does she mean by attention seeking? Really आप ऐसा करते हो? हाँ, मारी बहू केवे दिन में सौ दफ़ा मार बेटा सु, your mamma is perfectly all right, she only seek attention. Bimla के कहते ही दुर्वा और विनीता मुंह खोले उसकी तरफ ताकते रह गए थे। आपको तो अंग्रेजी आती नहीं? यूं तो घड़ी समझू हूँ, मारे मतलब री बाता माने सगठी समझ आवे। इस बार फिर वे तीनों जोर से ठहाका मारकर हंस पड़ी थी। गजब, आप तो मतलब, विनीता ने हाथ को उनकी पीठ पर थपथपाते हुए कहा था। अब नहीं करूं तो माने बुढ़ापा में कोड़ पूछे। इड़ बैग माए मारो बेटो घड़ी वस्तुओं मेल दियो, खावा पीवा की मारी दवायां और ठंडा पानी री बोतला, सब मारी भी सीकिंग रोही नतीजो है नी। तो अब आपने क्या सोचा है दुर्वा, रोहित वर्सेस सत्या के बीच कौन जीता? विनीता ने टू द पॉइंट बात की थी। मुझे पता नहीं, अभी मैं खुद को भी एक ब्रेक दूंगी, शायद अपनी छोटी नौकरी के दम पर नया सीवी डिज़ाइन करूं। चलो अभी करते हैं, विनीता ने अपना लैपटॉप खोलते हुए कहा था। अगले कई घंटे वे दोनों सीवी की जुगत में लगे रहे थे और बिमला उनके हाव भाव से गठजोड़ बिठाती हुई कभी हाँ तो कभी ना में सिर हिलाती जा रही थी। आज़ादी के पश्चात की तीन पीढ़ियों की उन औरतों के बीच सुख दुख की अजब गजब साझेदारी पनप रही थी। समय काल व परिस्थितियों के अनुरूप अपने आप को ढालकर वे तीनों अपनी मर्जी का जीवन जीना सीख गई थी। कहीं अंधश्रद्धा के नाम पर तो कहीं जादू टोनों की आड़ में उन्होंने अपनी सुविधा के लिए इंतजाम जुटा लिए थे। दिल्ली एयरपोर्ट पर लैंड करने से पूर्व उन तीनों ने एक दूसरे से नंबर एक्सचेंज किए थे। विनीता, तुम कभी आओ अपने जिम ट्रेनर के साथ हमारे घर। उसका पता नहीं, मैं अपनी ओर से वादा कर सकती हूँ, अब तक की ज़िंदगी में जो पाठ सीखा वह यही है कि be responsible for yourself only, you can't take others stand on their behalf. कहीं ना कहीं हम सब बेहद एकाकी हैं। दुर्वा सिर्फ आप ही ब्रेक पर नहीं हैं, बल्कि कभी ना कभी हम सब ब्रेक पर होते हैं। यूं भी कहा जा सकता है कि ज़िंदगी कई घोषित या अघोषित ब्रेक से मिलकर ही बनी है। सच है, किंतु मैंने कोई जल्दबाजी नहीं की। सत्रह बरस बहुत होते हैं एक निर्णय के बारे में सोचने के लिए।
मन की करजो तन की नहीं, तन ने तो जुआ पर ढाल लेवा यो वैसो ही हो जावे, पर मन री प्यास मृग मरीचिकारी जीवा होवे, भटक भटक कर निढाल हो जावे मिनख, पर यो प्यास कदेवे तो तृप्त होवे, कदई उम्र भर भटकावा करे। बिमला तुम भी आना कभी मिलने, या मैं और विनीता प्लान आउट कर लेंगे तुमसे मिलने के लिए। घर ही क्यों, हम सब किसी वेकेशन को प्लान आउट कर सकते हैं। Why should boys have all the fun? इस उम्र में मन ही ते कठेले जाइसो, बोझ बनर घूमड़ो भी काई घूमड़ो। अरे age is just a number Bimla, हम आपके लिए एक बॉडीगार्ड ले चलेंगे। बीने जिगलो के वे मने का ही ज़रूरत भी की। हाय कैसे पता? विनीता और दुर्वा को फिर चकित किया था बिमला के ज्ञान ने। मैं पढ़ियोड़ी कोड़ी पढ़ अक्षर ज्ञान तो है मैंने, अखबार बाचू और कान खुला रखूं हूँ। गजब तरीका है सर्वाइवल का ये तो। शिक्षा के लिए अक्षर ज्ञान की आवश्यकता नहीं होती, अनुभव जिंदगी जीना सिखा देते हैं। ये बात दुर्वा और विनीता के लिए अजीब भी नहीं थी, किंतु बिमला ने इसे आजमाया था। एयरपोर्ट पर उनके जैसी कई चौकन्नी स्त्रियां एक साथ नजर आ रही थीं। कुछ बदलाव तो आया है उनकी बिरादरी में, पर अभी कुछ प्रयास और करने होंगे। पहनापे में लिपटी वे तीनों अपने अपने सामान के साथ अपने निर्धारित गंतव्य स्थान की ओर चल दी थी। बिमला को लेने उसकी बहन का बेटा आया था, तो विनीता को उसकी कंपनी की गाड़ी। दुर्वा कैब बुक करवाने के लिए मोबाइल निकाल ही रही थी कि एक साथ दो मैसेज फ्लैश हुए थे। आदतन उंगलियां पहले रोहित के मैसेज पर गई थीं। बाहर खड़ा हूं तुम्हारे इंतजार में। दूसरा मैसेज सत्या का था, पहुंचते ही फ़ोन करना। दुर्वा ने दोनों ही मैसेज डिलीट कर दिए थे और कैब बुक करवाने के लिए ऐप खोलने लगी थी। वह कुछ दिनों सबसे दूर अपने बूते पर जीवन जीने की कोशिश करना चाहती थी। अभी आप सुन रहे थे रजनी मोरवाल जी की लिखी कहानी चौकन्नी स्त्रियां।